हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शेफ़ shahzaib। उम्मीद करता हूं आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी, बहुत ही यमी रेसिपी लेकर आया हूं, cheese toast, chili cheese toast. बहुत ही अच्छी रेसिपी है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। स्पेशली बच्चों के फ्रेश ब्रेकफास्ट के लिए आप लोगों को बहुत काम आएगी ये रेसिपी। ज़रूर ट्राई करें घर में, बहुत अच्छी रेसिपी है। चलिए रेसिपी स्टार्ट करें।
ये आप देख सकते हैं cheese toast के लिए हमारे पास टू के जी चीज़ जो है ये क्रश करके चेडर चीज़ हमने रख दी है। चेडर चीज़ जो है ये टू के जी हमने जो है वो क्रश कर दी है। अब इसके ऊपर हमने 25 ग्राम जो है ना ये चिली पाउडर डाला है, रेड चिली पाउडर। अब तकरीबन इस पे मैदा जो है वो हम ऐड करेंगे। ये 250 ग्राम मैदा है, एक पाव। दो के जी जो है ये हमारे पास वो चेडर चीज़ है और इसमें 250 ग्राम हमने मैदा ऐड किया है। मैदा ज़रा अच्छे तरीके से आपने साइडों में बिल्कुल कोनों कोनों में भी आपने ऐड कर देना है। अभी इसके बाद जो है वो हम ये आप देख सकते हैं अंडे जो है ये मैंने दो ऐड कर दिए हैं। अब ये तीसरा अंडा भी ऐड कर दिया है। अंडे तकरीबन हमने जो है ना ये दो किलो चीज़ में आठ अंडे जो है ना वो ऐड करने हैं। आठ अंडे, ज़्यादा अंडे ऐड नहीं करने, क्योंकि ज़्यादा अंडे ऐड करने से आपकी चीज़, आपकी जो चीज़ है ना वो उस हिसाब से तैयार नहीं होगी, बिल्कुल मेल्ट होना शुरू कर देगी वो। लेकिन ज़्यादा मेल्ट भी नहीं करनी और ज़्यादा आपको जो है ना वो हार्ड भी नहीं रखनी। इसके हिसाब से जो है ना जितनी मेजरमेंट इसकी बताई जा रही है, जितने अंडे बताए जा रहे हैं उतने ही ऐड करने हैं। दो किलो है, अगर आपके पास एक किलो चीज़ है तो आप चार अंडे उसके हिसाब से ऐड कर दें उसमें। ज़्यादा अंडे जो हैं वो ऐड नहीं करने और कम भी नहीं करने। अच्छे तरीके से जो है इसे मिक्स कर देंगे, बिल्कुल अच्छे तरीके से हाथ को मैश करके बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आपने पूरी चीज़ को दोनों हाथों से, एक हाथ से नहीं तो दोनों हाथों से आप कर दें। अच्छे तरीके से इसको घिस घिस के जो है ना आपने मिक्स करना है। मोटा मोटा ना रहे कहीं से, मोटा मोटा रहेगा तो वो फिर अपनी पकड़ जो है ब्रेड के ऊपर वो नहीं करेगा। जितने अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगी, मेल्ट हो जाएगी। ये पूरे आठ अंडे जो है ना हमने ऐड कर दिए। छः पहले किए थे, दो अब किए, आठ अंडे पूरे ऐड हो गए हैं। ये आप देख सकते हैं ज़्यादा हार्ड भी नहीं है और ज़्यादा ये मेल्ट भी नहीं है।
बिल्कुल प्रॉपर तरीके से मिक्सचर जो है वो तैयार हो चुका है। चीज़ जो है वो हम लोगों ने ब्रेड टोस्ट के ऊपर डालना जो है ना शुरू कर दिया है। ब्रेड के स्लाइस जो है वो हमने रख दिए हैं और चीज़ जो है ये तकरीबन सत्तर से अस्सी ग्राम जो है ये इसमें हर टोस्ट में वो ऐड करनी है इतनी। सत्तर ग्राम कर दें, अस्सी ग्राम कर दें, कम नहीं करनी। पचास ग्राम जो है वो कम हो जाएगी और ज़्यादा जो है वो सौ ग्राम से ऊपर होगी तो वो ज़्यादा हो जाएगी। सत्तर से अस्सी ग्राम जो है तकरीबन इतनी चीज़ जो हर टोस्ट के ऊपर होनी चाहिए। cheese toast जो है ये बनना हमने स्टार्ट कर दिए हैं और अच्छे तरीके से चीज़ जो है ना आपने इसके ऊपर जो है वो चिपका देनी है। साइडों से बिल्कुल अच्छे तरीके से हल्का हल्का पानी जो है वो लगा कर और हाथ को साइडों से प्रेस करके, ये हमारे यहाँ तो कंटिन्यू बनते रहते हैं, इस वजह से प्रैक्टिस जो है वो अच्छे तरीके से हो गई है। साइडों से बिल्कुल बाहर की तरफ चीज़ नहीं आनी चाहिए, बेल्ट होके बाहर गिरे ना। अच्छे तरीके से पानी के साथ आपने हाथ में लगा के इसको बिल्कुल चिपकाना है, इसके ऊपर फिक्स कर देना है, ताकि जब ये फ्राई हो तो ये चीज़ जो है वो पकड़ ना छोड़े, टोस्ट से अलग ना हो जाए। और ये ज़्यादा से ज़्यादा जो है दिखाने का मकसद ये है कि आप लोग घर में बना के इसे फ्रीज़ कर सकते हैं, डीप फ्रीज़ कर लें, ख़राब ये होता नहीं है। पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना ये आराम से आप इतने बना के रख लें तो बच्चों के ब्रेकफास्ट के लिए ये कंटिन्यू रोज़ बनाना चाहें तो रोज़ बना सकते हैं। इसे बिल्कुल फिक्स करके बन जाते हैं। ये आप देख सकते हैं cheese toast जो है ये हमारे तकरीबन सब रेडी हो चुके हैं। इसे अब हम फ्रीज़ भी करते हैं और फ्रीज़ करने के बाद निकाल के अब इसे फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। फ्राई करने से पहले जो है ये अच्छे तरीके से चारों साइडों से इसकी कटिंग जो है वो कर लें। इसकी चारों साइडों से इसकी कटिंग करके और स्लाइस में जो है ना वो कटिंग हम करते हैं। आपको कटिंग जैसी करनी है, जैसी आपको अच्छी लगे आप कटिंग वैसी कर सकते हैं। अब इसे फ्राई करते हैं और फ्राई जो है वो आपका मीडियम टेम्परेचर पे ऑयल होना चाहिए, ज़्यादा तेज़ ऑयल नहीं होना चाहिए क्योंकि चीज़ फिर आपकी जल जाएगी। और चीज़ वाली साइड आपने नीचे ऑयल में जो है उससे पहले फर्स्ट में ऐड करना है। आग देख सकते हैं आप, टेम्परेचर इसका जो है वो बिल्कुल मीडियम है। ये आप देख सकते हैं फ्राई जो है ये हो चुके हैं। बहुत ही खूबसूरत इसका कलर जो है वो आ चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे और आपको प्लेटिंग जो है वो मैं दिखा देता हूँ प्लेटिंग कैसे इसकी होती है। ये आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल और बहुत ही खूबसूरत प्लेटिंग जो है ये मैंने इसकी की है। आप प्लेटिंग आप जैसी करना चाहें आप वैसी कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा इसका जो है ना ये कलर आ चुका है और मुझे पूरी उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई होगी। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। नेक्स्ट वीडियो मैं इससे भी अच्छी आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। Thank you.